हेलो फ्रेंड्स, मैं आद्या स्वागत करती हूं आप सभी का सिविल्स डेली के एमसीक्यू प्रोग्राम में। इस प्रोग्राम के तहत हमारी कोशिश रहेगी कि हम आप तक कुछ एमसीक्यूज लेकर आएं, जिसको कि हम देखेंगे कि कैसे स्ट्रैटेजी वाइज, कैसे एलिमिनेशन टेक्निक वाइज और कैसे तिकड़म लगाकर हम सॉल्व कर सकते हैं इन केस हमें क्वेश्चन से रिलेटेड कोई आइडिया न भी हो तो भी। और ये MCQs concept wise, strategy wise तो इम्पॉर्टेंट हैं ही हैं, प्लस करंट अफेयर्स के नज़रिए से भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अपनी तैयारी को और कॉम्पैक्ट, पावरफुल और टारगेटेड बनाने के लिए जुड़िए हमारे साथ CD YouTube daily rituals पर, जहां हम लेकर आ रहे हैं आपके लिए कुछ नए इनिशिएटिव्स, कुछ नए प्रोग्राम्स, जिसके थ्रू आपकी तैयारी प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों ही लेवल पर कराने की हमारी कोशिश रहेगी। यूपीएससी प्रीलिम्स को टारगेट करते हुए हम लेकर आ रहे हैं आपके लिए एमसीक्यूज, जहां पर हम आपको स्ट्रैटेजी और एक्सप्लेनेशन दोनों देंगे। हम आपको बताएंगे कि कैसे आप एमसीक्यूज को हैंडल कर सकते हैं प्रीलिम्स लेवल पर। प्रीलिम्स और मेंस दोनों की कॉम्पैक्टफुल तैयारी के लिए हम लेकर आ रहे हैं आपके लिए खास 4 प्रोग्राम, जहां दिन की शुरुआत हम करेंगे ब्रेकिंग न्यूज या बर्निंग इश्यूज के साथ। Editorial और Op-Ed Analysis लेकर आएंगे आपके लिए सिद्धार्थ सर, जो बताएंगे आपको कि कैसे आपको एडिटोरियल को कम टाइम में एनालाइज करके ग्रास्प करना है और उसके साथ साथ कि कैसे आप उसमें गिवन इंफॉर्मेशन को अपने एग्जाम में, मेंस लेवल के एग्जाम में आप यूज़ कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और फिर हमारा आता है स्पेसिफिक करंट अफेयर एनालिसिस, जो कि मैं लेकर आती हूँ आपके लिए। और यहाँ मैं आपको बताती हूँ कि करंट अफेयर की नज़रिए से क्या इंपॉर्टेंट है, स्टैटिक पोर्शन से क्या क्वेश्चन पूछ सकता है, प्रोबेबल क्वेश्चंस क्या बन सकते हैं और कैसे गिवन इन्फॉर्मेशन को आपको अपने मेंस एग्जाम में भी यूज़ करना है। And last but not the least, explainers हमारा आता है, जो आपको बताता है topic related insight and analysis. और ये टॉपिक्स आपके static as well as current portion दोनों से ही हो सकते हैं। और ये प्रोग्राम आप तक पहुंचाते हैं अंजुम सर, ठीक है। इसके साथ साथ प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों को ही कॉम्प्रहेंसिवली कवर करने के लिए हम लेकर आते हैं आपके लिए weekly webinar sessions with none other than our UPSC CSE toppers, जिनसे जुड़कर आप उनकी स्ट्रैटेजीज क्या थी, उनके सोर्सेज क्या थे, ठीक है, आंसर राइटिंग उन्होंने कैसे की, एसे का कॉन्सेप्ट उन्होंने कैसे डील किया और तमाम अन्य जानकारियां आप इनसे ले सकते हैं और इनसे अपने क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं, देखते हैं आज के क्वेश्चंस क्या हैं। एक और बात, आप हमारी प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं यूट्यूब पर, और डे वाइज अगर आपका कुछ छूट भी गया है तो आप पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में जाकर एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, सो that आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलती रहेगी जैसे ही हमारे प्रोग्राम्स लाइव होंगे।
तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है। The first question is with reference to graded response action plan. Consider the following statements. ये पूरा टॉपिक आज के न्यूज़पेपर में भी था और मैंने अपने करंट अफेयर सेशन में इसको कवर भी किया है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि पोल्यूशन लेवल जो है उससे रिलेटेड है ये ग्रेडेड रिस्पॉन्स एक्शन प्लान। देखते हैं इसके स्टेटमेंट्स क्या कहते हैं। Statement 1 says it was approved by Delhi High Court in 2016. Statement 2 says plan includes action by various state governments to be taken throughout the year to tackle industrial, vehicular and combustion emissions. And statement 3 says it is headed by EPCA. तो देखिए, जब सुबह भी हमने इसको कवर किया था अपने करंट अफेयर के सेशन में, तो हमें ये तो पता था कि देखिए EPCA तो सही है, राइट। न्यूज़पेपर पढ़ते से भी आपको आइडिया लग गया होगा। दूसरी चीज़ आती है, जब भी यूपीएससी आपको ऐसे देना कि भाई कोई ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूट दिया है और टाइमलाइन भी दिया है, तो दोनों में से एक गड़बड़ होना तय है। बहुत rare of the rarest case होता है कि दोनों ही सही दी गई हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दिल्ली हाई कोर्ट दिया है, जबकि ये सुप्रीम कोर्ट द्वारा लागू करवाया गया था, अप्रूव्ड करवाया गया था। सेकेंड स्टेटमेंट में अगर आए तो जो यहाँ पर थ्रू आउट the year दिया है ना, ये गड़बड़ है, ये एक्सट्रीम है। वाई? Because pollution related अगर कोई प्लान बनाया गया है जो कि ग्रैप है हमारा इन शॉर्ट, तो उसको इमरजेंसी यूज के लिए ही बनाया गया, वो सालों साल के लिए नहीं बनाया गया, because it is an emergency plan, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है, तो हमारे हिसाब से इसका आंसर होगा 3 ओनली। ऑलराइट, देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या कहता है। Solution says correct answer is 3 only, और ग्रैप से रिलेटेड यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी गई है, इसको आप पढ़कर देख लीजिएगा, मैंने आपको समझा ही दिया है। 1 क्यों नहीं सही है, because supreme court था ना कि हाई कोर्ट। दूसरी चीज 2 क्यों नहीं सही है, क्योंकि ये थ्रू आउट the year नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ इमरजेंसी मेजर में लगाया जाता है। And third is right because it is headed by EPCA। Okay, question number 2 पर चलते हैं। Question number 2 is related with the theme of white revolution in 2021। आज के Editorial में ये टॉपिक था, राइट। और क्यों था? क्योंकि वर्गीस कुरियन जी का बर्थडे था अभी कुछ दिन पहले ही। ओके, तो इस उसको जो है बहुत एक्सटेंसिवली कवर किया है आज के ओपेड सेक्शन में। आप इसको अगर नहीं देखें तो प्लीज़ देखिए, क्योंकि क्वेश्चन बन सकता है। ओके, सेकेंडली जो इसके ऑप्शंस दिए हुए हैं, focus on maximisation of dairy sector, दूसरा है focus on sustainability in the dairy sector, तीसरा है focus on health of animals in the dairy sector, चौथा है focus on infrastructure development of dairy sector. अब हम मान लेते हैं कि भाई हमें इससे रिलेटेड कुछ नहीं पता है, हमें सिर्फ ये पता है कि ये जो व्हाइट रिवॉल्यूशन है ये हमारा आया था मिल्क से रिलेटेड या डेयरी प्रोडक्ट से रिलेटेड। ओके, हमें सिर्फ इतना पता है, राइट। तो अब इसे हम कैसे इसका आंसर निकालेंगे? देखो सबसे पहले तो जो ये हेल्थ ऑन एनिमल्स है ना, इसको कट कर दो, क्योंकि हेल्थ ऑफ एनिमल्स नहीं होगा। वाइट रिवॉल्यूशन प्रोडक्ट से रिलेटेड था तो उसको एनिमल से रिलेट कुछ नहीं करना है, राइट। उसकी हेल्थ तो खासकर मेडिकल टर्म्स पे तो जाना ही नहीं है, ये एक चीज कट हो जाती है। दूसरा मैक्सिमाइजेशन ऑफ डेयरी सेक्टर, ठीक है। अब मैक्सिमाइजेशन पे अगर हम जाएं और इसको सोचें कि देखो जब से ये आया है वाइट रिवॉल्यूशन तब से लेकर अब तक डेयरी सेक्टर ऑलरेडी बहुत बड़े लेवल पर, बहुत बड़े पैमाने पर जो है मैक्सिमाइज हो चुकी हैं, क्योंकि कोऑपरेटिव सोसाइटीज का ये सब्जेक्ट था, राइट। तो ये भी हमारा नहीं होगा। उसके बाद हमारा है focus on infrastructure development of the dairy sector. अब देखो यहाँ पर हम कंफ्यूज हो सकते हैं कि हाँ ये आंसर हमारा हो सकता है, बट होना नहीं है, क्योंकि आप ये देखो ना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट दिया है, डेयरी सेक्टर का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट थीम नहीं हो सकता। हाँ एक वन ऑफ the objectives कह सकते हैं, बट थीम पॉसिबल नहीं है क्योंकि infrastructure time to time develop हो रहा है ऑलरेडी। तीसरा बचता है सस्टेनेबिलिटी, और अगर कुछ नहीं भी आता है तो आपको सस्टेनेबिलिटी इसलिए लगाना है क्योंकि अभी इस साल की आप जितनी ही 2021 या 2020 की रिपोर्ट्स उठाकर देखोगे, थीम उठाकर देखोगे किसी भी दिन का, तो या तो आपको वहां पर सस्टेनेबिलिटी दिखाई देगी, राइट, या फिर आपको रिकवरी दिखाई देगी ड्यू टू कोविड, ओके। तो यहाँ पर हम सस्टेनेबिलिटी लगाएंगे और यही इसका आंसर भी है। आप देखो solution is B. World Milk Day 2021 will be celebrated with a theme focusing on sustainability in the dairy sector along with empowering the environment, nutrition and socio-economic. Okay, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 पर। क्वेश्चन नंबर 3 बात करता है GHI की। अभी हाल ही में हमने ये न्यूज़ को भी काफ़ी एक्सटेंसिवली कवर किया था, जिन्होंने नहीं देखा वो प्लीज़ जाकर के इस न्यूज़ को देखिएगा, मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है और हमारे न्यूज़पेपर में भी इसको कवरेज दी गई थी। और इनफैक्ट यही न्यूज़ थी कि जो इसके 4 इंडिकेटर्स हैं इसको लेकर के एक हिंदू में जो है चार्ट भी आया था कि कौन से इंडिकेटर्स हैं और कितना कवरेज हो रहा है। Okay, so the global hunger index uses a combination of 4 indicators, very well, very correct, ठीक है। दूसरा हमारा कह रहा है GHI is calculated by Food and Agriculture Organisation, ये गड़बड़ है। अब ये देखो यहाँ पर दिया आपको फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अगर यहाँ पे टाइम भी दिया होता तब तो हम मान लेते कि भाई ये गलत थी, लेकिन अभी यहाँ पर सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन है तो हम नहीं अज्यूम कर सकते कि ये गलत है या सही है। तो आप इस तरह सोचो कि यार फूड एंड एग्रीकल्चर जो है वो हंगर इंडेक्स को क्यों कवर करेगा, राइट। हंगर इंडेक्स का काम ही नहीं है उसका। फूड एंड एग्रीकल्चर अगर कवर करता तो प्रोडक्शन को कवर कर सकता है, ठीक है। Then आपका एग्रीकल्चर से रिलेटेड इश्यूज को कवर कर सकता है, Okay, but global hunger index जिसके की चार जो हमारे इंडिकेटर्स भी थे, अगर उनको भी आप इनसे कोरिलेट करोगे तो वो दूर दूर तक कहीं नहीं होगा। तो इसलिए हम मानेंगे कि ये स्टेटमेंट हमारा गलत है। तो हमारा आंसर सीधे सीधे हो गया 1 ओनली। देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या कहता है। सॉल्यूशन भी यही कह रहा है, statement 1 is correct while statement 2 is incorrect. और GHI जो है ये डिज़ाइन किया गया है, 4 इंडिकेटर्स को कवर करता है और ट्रैक करता है हंगर को ग्लोबल लेवल पर कंट्री और रीजन के अनुसार। Secondly, it is calculated by International Food Policy Research Institute से, ठीक है, IFPRI के थ्रू ये कैलकुलेट किया जाता है। और जो इसके इंडिकेटर्स हैं वो हैं हमारे child wasting, under nourishment, child stunting और चाइल्ड मोर्टेलिटी। ओके, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the term CAATSA and COMCASA seen in news are related to which of the following countries. ये क्वेश्चन आपके लिए है, प्लीज कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि ये क्वेश्चन जो है बेसिकली इसका आंसर क्या होगा। हमारे जो ऑप्शंस दिए हुए हैं यहाँ पर वो हैं Russia, China, USA and Israel. ठीक है, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इसका आंसर पता होगा। और जैसे आप अभी तक आंसर देते हुए आए हो, बहुत बच्चे हमारे डेली प्रोग्राम से जुड़ रहे हैं और हमें आंसर्स दे रहे हैं, जैसे भगवंत हैं, पूजा कुमारी हैं, ठीक है, और भी बहुत सारे बच्चे हैं। तो आप लोग भी ज़रूर कोशिश करिए हमसे जुड़ने की और हमें आंसर बताने की, सो that हमें भी एक आइडिया रहेगा कि आपकी तैयारी कितनी कॉम्पैक्ट है और हमें किस लेवल के क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आने हैं। ओके, आगे चलते हैं, देखते हैं हमारा फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है। Consider the following statements with respect to Jainism. Statement 1 says Lord Mahavir laid the foundation of Jainism in North India, और statement 2 says it believes in the theory of cycle of karma. See, अब आप अगर इसको देख रहे हो तो यही आएगा कि हाँ दोनों सही है, लेकिन यहाँ पर आपके लिए एक ये कह सकते हैं कि जाल बिछाया गया है। मेरे स्टूडेंट्स जो हैं परमानेंटली वो कहते हैं कि मैम यहाँ पर यूपीएससी ने हमें गूगली दे दी, ओके, गूगल से गूगली बना दिया इसको, राइट। तो जो स्टेटमेंट 1 है ना हमारा, Lord Mahavir laid the foundation of Jainism in North India, no doubt Lord Mahavir was associated with Jainism, but Lord Mahavir को अगर हम देखें तो वो काफ़ी बाद में आए थे, उनसे पहले बहुत सारे तीर्थंकर्स जो हैं वो आ चुके थे जिन्होंने फाउंडेशन लेड की थी। तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत है और हमें सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए ही दिया गया है। जो हमारा स्टेटमेंट 2 है, believes in theory of cycle of karma, ये बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर होना चाहिए B2 only. चलिए आइए देखते हैं कि इसका आंसर है क्या। सॉल्यूशन भी यही कहता है, B is the answer. The basic philosophy of Jainas was already in existence in North India before the birth of Vardhaman Mahavir. Okay, और according to Jaina tradition Mahavir was preceded by 23 other teacher. जैसा कि मैंने कहा उनसे पहले ऑलरेडी बहुत सारे तीर्थंकर्स आ चुके थे, ठीक है। तो ये है, and they believe in the theory of karma. Okay, so according to the Jaina teachings the cycle of birth and rebirth is shaped through karma only. So that's all for today guys, thank you so much for staying with us. और हमें तुरंत सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपना कमेंट देकर ज़रूर बताएं जो भी क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं कि उसका आंसर क्या होगा। I hope आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा और हम जो आपके लिए इनिशिएटिव लेकर आए हैं उससे आप मैक्सिमम फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो तुरंत सब्सक्राइब करिए हमें और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। Thank you so much guys. जय हिंद, जय भारत।